हाँ बच्चों, हम लोग मार्केट से जब कुछ सामान खरीदने के लिए जाते हैं, जो हम 100 ग्राम, 50 ग्राम, 200 ग्राम का लेते हैं, तब कैलकुलेशन करना हमें थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो बहुत ही आसान तरीका से हम सीखेंगे। जैसे अगर हम मार्केट गए और पचासी रुपये किलो अदरक है, तो पिचासी रुपये किलो अदरक है और मुझे 100 ग्राम लेना है, तो पिचासी रुपये आप अपने मन में, दिमाग में रखें और बस कुछ नहीं करना है आपको। पहला डिजिट के पहले आप एक मन ही मन यहाँ पे दशमलव लगा लीजिए और इधर वाला जो दशमलव के जो राइट साइड में है वो पाँच को आप पचास समझे, यानी कि आपको सौ ग्राम मिलेगा आठ रुपया पचास पैसा में। कितना? आठ रुपया पचास पैसा। अगर आपको और भी कम चाहिए, पच्चीस पचास ग्राम चाहिए, तो इसको ठीक आप आधा कर दीजिए। सौ ग्राम का दाम हमने निकाल लिया है तो इसका हो जाएगा चार रुपया और पच्चीस पैसे। अगर हमें दो सौ ग्राम लेना है तो 200 ग्राम के लिए हम इसको दो से डबल कर देंगे 100 ग्राम को, तो आठ दूना सोलह रुपये और पचास पैसे पचास पैसे एक रुपये हो जाएगा। तो इस दोनों को कैरी करके इसमें जोड़ देंगे, यानी साढ़े आठ रुपये को जब हम दो से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा हमारा सत्रह रुपया। कितने ग्राम का? तो 200 ग्राम का। कब? जब हमारा कितना रुपये किलो हो? 85 रुपीज़ पर केजी हो। ऐसे ही कुछ भी आप ले सकते हैं अपने मन से। मान लीजिए बैगन के सब लेने के लिए आप मार्केट में गए हैं और बैगन है पैंतालीस रुपये और आपको सिर्फ सिर्फ सौ ग्राम का दाम निकालना है, प्राइस निकालना है, तो आप क्या करो, सबसे पहले ये जो 45 लिखा हुआ है, पैंतालीस लिखा है, पहले अंक यानी इकाई के अंक के ठीक बाद आप दशमलव लगा दीजिए। दशमलव के जो लेफ्ट साइड में है उसको रुपया मानिए और दशमलव के इधर ठीक जो आपका राइट साइड में है उसको पैसा समझ लीजिए। पाँच का मतलब पचास, दो का मतलब बीस, तीन का मतलब तीस, तो कितना हो जाएगा? चार रुपया पचास पैसा। कभी भी आपको अगर किसी चीज़ का, जैसे ये पैंतालीस रुपये किलो बैगन था और आपको आधे किलो का दाम निकालना है, तो इस दाम को ठीक आप आधा कर दीजिए। तो अगर आपको पैंतालीस में आधा करने में दिक्कत हो रहा है तो चौवालीस और एक लिख कर लीजिए। अब चौवालीस रुपये का आधा हो जाएगा बाईस और एक रुपये का आधा हो जाएगा पचास पैसा, यानी साढ़े बाईस रुपया में हमें कितने बैगन मिलेंगे? तो आधे के जी। इसी तरह आप कोई भी महंगी सामान लेते हैं, जैसे काजू बादाम वगैरह लेते हैं, सात सौ रुपये किलो है, सात सौ रुपये पर के जी है, और आपको सिर्फ और सिर्फ दो सौ ग्राम चाहिए, सिर्फ दो सौ ग्राम चाहिए, तो आप क्या कीजिए, पहले आप सौ ग्राम का दाम निकालिए। सौ ग्राम निकालने के लिए हमेशा आप ध्यान रखिएगा, इकाई अंक के ठीक बाद आप दशमलव लगा लीजिए।
तो आप देख रहे हैं दशमलव से जो आपके लेफ्ट साइड में है वो रुपया होता है और राइट साइड में जो होता है वो पैसा होता है। तो पैसा हमारा क्या है, जीरो है, यानी कुछ भी पैसा नहीं है। तो सत्तर रुपये में सौ ग्राम आएगा, सत्तर रुपया में सौ ग्राम आएगा और आपको लेना कितना है, दो सौ ग्राम। तो आप इसको ठीक दो से गुना कर दिए, तो सत्तर को आप दो से गुना करिए तो एक सौ चालीस होता है। फिर भी आपको दिक्कत होता है तो सात को दो से गुना कर लिए तो सात दूनी चौदह और ये जीरो यहाँ पे कैरी कर दिए, यानी 200 ग्राम का दाम कितना हो जाएगा, 140 रुपया हो जाएगा। तो इसी तरह आप घर पे प्रैक्टिस करें और आप आराम से निकाल सकते हैं। पहले आप 100 ग्राम का दाम निकालें और 100 ग्राम का दाम निकालने के लिए आपको जितने रुपये पर केजी है उसके ठीक इकाई अंक के पहले आप दशमलव लगाइए। दशमलव के लेफ्ट साइड जो भी आए वो रुपया होता है और जो राइट साइड आए वो पैसा होता है। अगर पाँच दिख रहा है तो आप इसको पचास समझें। Thank you.